4, 3, 2, 1, maths हाई students कैसे हैं आज हम करेंगे question जो कहा रहा है in figure, यह हमारे को figure दे रखा है खुछ होना ही है figure दे रखा है two straight lines PQ और RS intersect each other at O if angle POT 75, find the values of A, B, C तो दीख हम चाहते हैं कि RS is a straight line RS is a straight line क्योंकि RS is a straight line है तो यादि इसको पर जो भी angle बनेगा 180 degree बनेगा by the property of linear pair तो अगर RS is a straight line है तो students यह वाला यह वाला और यह वाला RS is a straight line है तो यह वाला तो यह वाला यादि 4B प्लस 75 प्लस B इसका सम्किता हो जाएगा 180 by the property of linear pair linear प्लस ब्रस्म किता हो जाएगा 180 तो यह जाएगा 4B प्लस B 5P 75 को पाकिस्ताम के वेश देंगे तो यह जाएगा 105 तो B की जो वाली हो जाएगी 21 degree बी की वैल्यू क्या विए 21 आगी आगी बी की वैलियो आवे मेरी 21 अब मैं जानता हूं क्या कि R S एंड P Q ये दो स्ट्रेट लाइन्स है जो कुछ इस तरी के इंटरसेंट का दिख रहा है आपको R S और P Q तो इसके जो अपोजिट आइंगल होगे ना स्टूनेंट्स ये वाला और ये वाला ये क्या होंगे इकीगव और मने में डीजिन ऑफ एंगव रॉकिना और वोजिट में तो यानि आर्फ पीसो वाड़ की ओ एस के क्या रीजिन ईजए नहीं आला मॉर्टी एपॉसिट एंगल जब दो ला इंटसे करता है रहर बंगता है वोड़ छोते हैं जोगा देगा और जाते हैं किती हैं तो यह जाएगा गया क्या क्या करेंगे हम जाते हैं कि आदो यह यह वाला यानि यह वाला और इसका भी तो गातित को बिलाइन को जाएगा। इती हो जाएगा।्ति ईती हो जाएगा। तो आदिती एक जाएगा। नहीं सी जो आजाएगा हो 48 डिगरीज आजाएगा तो इसमीन हमने देखा कि यह जो डिफरेंट एबी सी की वैल्यूस की वह में निकाल दी है हमसे बही पुछाता है तो आज होग आप कोई चीज क्लियर है फिर भी कुछ आउट रोग उच पुछना हो तो आज आउट कोई लोग आवएगा हो